नमस्कार, आप देख रहे हैं Khabrain Abhi Tak और मैं हूँ आपके साथ शीनम शर्मा। Pious आयुर्वेदा के खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। जैसा कि हर बार हम आपके लिए लेकर आते हैं भरपूर जानकारी जो आपके लिए काफी फायदेमंद साबित होती है। तो स्टूडियो में इस वक्त चर्चा के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर इंद्रजीत कौर मैम, बहुत बहुत स्वागत है Khabrain Abhi Tak पर।
Thank you.
तो आज हम जिस विषय पर चर्चा करने वाले हैं वो वही विषय रहेगा जिस पर हमने आपसे कल चर्चा की थी। कल हम बात कर रहे थे नैतिक शिक्षा यानी कि मॉरल वैल्यूज के बारे में। तो बच्चों को बचपन से ही सिखाना शुरू कर देना चाहिए कि किस तरीके की शिक्षा उन्हें मिलनी चाहिए। नैतिक शिक्षा यानी कि मॉरल वैल्यू जो है वो बेहद ज़रूरी होते हैं एक बच्चे के लिए। तो उसी पर हम आज चर्चा करने वाले हैं। मैम बताइए थोड़ा दर्शकों को हमारे कि किस तरीके से बचपन से ही माता-पिता को ध्यान रखना चाहिए बच्चों का, किस तरीके की मॉरल वैल्यूज देनी चाहिए।
हम्म, क्योंकि अ, देखो पेरेंट्स का ही यहाँ पे अ, सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है क्योंकि वो एक अ, प्राणी को इस अ, सृष्टि में लेके आए हैं तो उसको अच्छा आचार व्यवहार देना ब- उन्हीं की रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाती है।
जी। बिल्कुल।
तो यहाँ पे अगर वो ये कहते हैं कि बच्चा ज़िद्दी है या कुछ भी है तो इतना कहने से है ना वो लोग अ, उस रिस्पॉन्सिबिलिटी से नहीं बच सकते। उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है तो उनको पूरा उसको अ, शुरू से ही उसको टेक केयर करनी चाहिए।
बिल्कुल।
तो अ, यहाँ पे हम लोग जैसे कल बता रहे थे कि कैसे आपने अगर आप बच्चों को ये हग करते हो, बच्चों को आप एक वार्म सी एक जप्पी डालते हैं, है ना, तो बच्चे को एक आत्मविश्वास उससे बढ़ता है कि मेरा कोई सपोर्ट है।
बिल्कुल। जी।
तो अ, यहाँ पे मैं ज़रूर गाइड करना चाहूँगी कि पेरेंट्स को कि एक तो जब सुबह बच्चे उठते हैं तो उस टाइम उसको प्यार से उठाएँ बच्चे को, स्कूल के लिए अगर उ- उसको अ, उठाना है तो मैंने देखा है कि बहुत सारे पेरेंट्स हैं कि सुबह बच्चे को बहुत गुस्से में उठ- उसको बोलते हैं जाना है, आप लेट हो रहे हो, तो वो गुस्से से उठाते हैं। सुबह दस मिनट उनको चाहिए कि बच्चे के ऊपर ज़रूर लगाएँ, दस मिनट उसको उठाने के लिए उसको अ, थोड़ा सा पैम्पर करो बच्चे को, उससे उसको आत्मविश्वास उसका बढ़ता है, उसको लगता है कि कोई है जो मेरी केयर करता है। अ, तो ये चीज़ें बहुत ज़रूरी होती हैं। बच्चे में एक इमोशनल जो बॉन्डिंग है आपकी बच्चे के साथ वो वहीं से बनना शुरू हो जाती है।
जी।
तो उस टाइम जब स्कूल से वापस आता है तो दस मिनट आप, आप बच्चे के साथ ज़रूर व्यतीत करो, आप उससे ज़रूर पूछो कि स्कूल में क्या हुआ, कैसा रहा आपका दिन, तो ये सारी चीज़ें। और रात को सोते टाइम मैं ज़रूर बोलूँगी कि सोते टाइम भी आप बच्चे के साथ दस मिनट उससे आप उससे बातें करो, आप उसको कोई स्टोरी सुनाओ, उससे अच्छी अच्छी उसको मतलब उसको हर चीज़ की एक मतलब वैल्यू दिखाओ कि हाँ ये फैमिली है तो फैमिली कैसे आपस में जुड़ी हुई है।
जी।
तो
बिल्कुल मैम, ये छोटे बच्चों की बात हो गई, जिस तरीके से आपने बताया छोटे बच्चों को काफ़ी पैम्पर करना चाहिए, काफ़ी प्यार से उनके साथ बिहेव करना चाहिए।
हाँ।
लेकिन अगर थोड़े से बड़े बच्चों की बात कर ली जाए तो जब बड़े बच्चे होने लगते हैं तो उनकी संगति पर कहीं ना कहीं माता-पिता जो है उन्हें ध्यान देना चाहिए।
हाँ, यहाँ पे अ, ये ज़ बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये संगति भी आपको उसी टाइम से दिखना शुरू हो जाती है।
जी।
जैसे बच्चे आप इसीलिए मैं बो बोलती हूँ कि अ, जब बच्चे स्कूल से आते हैं, तो बच्चे के साथ 10 मिनट आप ज़रूर लगाओ क्योंकि वो जो बातें बताता है आपको आके, तो उससे आपको काफ़ी नॉलेज हो जाती है कि उसकी संगति कैसे रह रही है, वो कैसी बातें सीख के आ रहा है।
जी।
तो जितना आप बच्चे के इन टच रहेंगे, आप उतना ही आप बच्चे को अ, समझ पाएँगे कि वो कैसे उसमें म उसकी फ्रेंडशिप सर्कल कैसा है और अ, कैसे लोगों के साथ वो अ, रह रहा है उस टाइम, है ना?
जी।
और यहाँ पे मैं ये ज़रूर कहूँगी कि पेरेंट्स को भी चाहिए कि घर में ऐसा स्वच्छ वातावरण क्रिएट करके रखें, बच्चे के सामने एक तो अ, लड़ाई नहीं करें क्योंकि उन चीज़ों का मैंने देखा है अ, हमेशा के लिए इम्पैक्ट बच्चे के दिमाग में पड़ जाता है और बच्चे को बच्चे के सामने भी झूठ नहीं बोले और वो बच्चे को भी कभी ये नहीं सिखाएँ कि अगर आपको कहीं एक एक्सक्यूज़ भी देना है, तो मतलब बच्चे के सामने ये चीज़ें नहीं करनी चाहिए।
जी।
बच्चे को ये एक लेसन नहीं जाना चाहिए कि अगर आप कहीं कुछ गलत कर रहे हो, तो आप वहाँ पे झूठ बोल के आप निकल सकते हो। तो ये मैं बोलूँगी कि बच्चे के सामने ये वैल्यू आपने कभी नहीं द दिखानी, आपको चाहे कहीं ज़रूरत भी है, हल्का-फुल्का सा झूठ बोलने की, तो बच्चे के सामने ये चीज़ें नहीं करनी आपने क्योंकि उसको ये लगता है कि ये एक्सक्यूज़ क किसी चीज़ से लेने का ये सबसे अच्छा तरीका है और उसको ये स उस टाइम नहीं समझ होती कि इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे और या मुझे अगर इसकी आदत पड़ गई तो इसका कितना आपको अ, उसका मतलब म लॉस कितना ज़्यादा होगा, ठीक है?
जी। अम, जी बिल्कुल मैम, कार्यक्रम के पहले कॉलर हमारे साथ जुड़ गए हैं अक्षय फारूक नगर से। अक्षय अपनी बात रखिए। जी लक्ष्य।
हेलो।
जी लक्ष्य, बात रखिए अपनी।
हेलो।
लक्ष्य, आपसे निवेदन है अपने टीवी की वॉल्यूम जरा कम कर लीजिए।
हेलो।
जी लक्ष्य।
हाँ जी, बो
आवाज़ नहीं आ रही।
आप अप आप अपने वॉल्यूम उसकी टीवी की कम कीजिए।
ठीक है वॉल्यूम तो कम कर दी।
अ,
जी अपनी बात रखिए।
हेलो।
आप बोलिए।
हेलो।
बोलिए, बोलिए।
हेलो।
हम आपको सुन रहे हैं, आप बोलिए।
चलिए, तो आज हम चर्चा कर रहे थे इस बारे में कि बच्चों को जो है मॉरल वैल्यूज देनी चाहिए। कहीं ना कहीं जो सारी मॉरल वैल्यूज रहती हैं, जिस तरीके से हम तस्वीरों में दिखा रहे हैं दर्शकों को कि सारी जितनी भी मॉरल वैल्यूज होती है उनमें रिस्पेक्ट सबसे ज्यादा मैटर करती है, कि रिस्पेक्ट जो है, आदर करना अपने से बड़ों का, ये सबसे ज्यादा मैटर करता है।
ये सबसे ज़्यादा है क्योंकि वहीं से हमें एक अ, ओबीडियंस जो लाइफ का सबसे बेस्ट पार्ट है कि आपको कैसे बड़ों की क्योंकि बड़ों ने पूरा एक्सपीरियंस कर लिया हुआ अपनी लाइफ का, है ना?
जी। बिल्कुल।
तो उन्होंने क्या अ, उसमें आप आपने एक्सपीरियंस किया है, क्या अच्छा है, क्या बुरा है, उनके पास इतना ज़्यादा एक्सपीरियंस होता है, तो जितना बच्चे उनकी रिस्पेक्ट करेंगे, उनसे उतना ही ज्ञान लेंगे। बच बड़ों के साथ बैठना, बड़ों के साथ टाइम स्पेंड करना, तो नेचुरली वहाँ से एक आधी अच्छी बात ही सुनने को आएगी।
जी। जी।
तो ये ना मैंने एक एक ये चीज़ भी देखी है जैसे सब लोग बोलते हैं कि बच्चे और बूढ़े हैं ना एक जैसे हो जाते हैं। तो मुझे ऐसे लगता है कि जहाँ पे ये डे केयर बच्चों के लिए होता है वहाँ पे अ, बुज़ुर्गों के लिए भी होना चाहिए।
जी।
तो वो बड़े और जब बच्चे दोनों इकट्ठे टाइम स्पेंड करेंगे क्योंकि बुज़ुर्गों के पास भी बहुत ज़्यादा टाइम हो जाता है अ, फ खाली टाइम होता है।
बिल्कुल।
तो उनका भी अगर 2-3 घंटे का दोनों का इंटरेक्शन अगर हम लोग कहीं पे ऐसा कुछ सेंटर बनाया जाए, तो वो काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा क्योंकि बड़ों का एक्सपीरियंस बच्चों को ट्रांसफ़र होगा और ये सोसाइटी के लिए बहुत अच्छा होगा।
जी।
अ, तो म ये सारी चीज़ें म अ, काफ़ी काफ़ी हद तक एक अच्छा
बिल्कुल मैम, जिस तरीके की अगर स्कूलों की बात कर ली जाए, स्कूलों में भी नैतिक शिक्षा एक विषय रहता है, एक मॉरल वैल्यूज़ जो है वो स्कूलों में भी विषय रहता है, तो उसका भी कहीं ना कहीं प्रभाव पड़ता है बच्चों की ज़िंदगी में।
हाँ।
माता-पिता को ध्यान रखना चाहिए कि जो मॉरल वैल्यू की उनकी जो किताब है, जो उनकी पुस्तक है, उसे वो अच्छे तरीके से पढ़ें, कहीं ना कहीं उन्हें भी उनकी पढ़ाई पर ध्यान देना चाहिए।
म पढ़ाई हाँ, प पढ़ाई एक अ अ अ, एक्स्ट्रा अ, सेकंड विषय आ जाता है। सबसे पहले तो हमें देखो स्टडीज़ अ, काम आती हैं हमारे एक लेवल अचीव करने के लिए सोसाइटी में, बट आप पढ़े-लिखे हो बट आपको अकल ही नहीं है ना किसी से बात करने की आपको सेंस नहीं है, आप एरोगेंट हो, आप किसी की रिस्पेक्ट नहीं करते, तो वो आपकी पढ़ाई भी किसी किसी काम नहीं आती।
जी। जी।
जैसे कि आज की डेट में मैंने देखा है कि कई बार पेरेंट्स क्या कहते हैं गर्ल्स को भी अ, वो ये कहते हैं कि आप अपनी स्टडी पे ध्यान रखो।
जी।
अ, तो यहाँ पे मैं ये ज़रूर पेरेंट्स को ये बोलना चाहूँगी कि गर्ल्स का काम जो है सृष्टि को आगे लेके जाना भी है। तो अगर उनमें हम लोग थोड़ी-सी पेशेंस अगर आप गर्ल्स में डेवलप करते हो, तो वो आगे जाके एक फैमिली को बॉन्ड करने में बहुत हेल्पफुल हो जाती है। तो आ आज की डेट में जो इतने ज़्यादा सेपरेशंस और इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ रही हैं सोसाइटी में, वो काफ़ी हद तक कम हो जाएँगी। यहाँ पे थोड़ा-सा पेरेंट्स का अ, ये योगदान मैं बोलूँगी कि वो पेर लड़कियों को ये बोलते हैं कि equality is म good, equality is okay, है ना?
ji.
अग हम लोग बोलते हैं कि हाँ, लड़का-लड़की दोनों बराबर हैं और पेरेंट्स इसमें कोई भी वो कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते। बट जो फैमिली है, फैमिली को इकट्ठा रखना एक लेडी की ज़िम्मेवारी होती है। तो उस नाते लड़की में थोड़ी-सी पेशेंस अगर पे, पेरेंट्स शुरू से डेवलप कर देते हैं, तो वो आगे जाके मतलब ये सेपरेशन और ये सारी चीज़ों में काफ़ी ज़्यादा कमी हो जाएगी अ, आने वाले टाइम में अगर मदर्स थोड़ा-सा इस पे ध्यान देंगी।
बिल्कुल मैम, जिस तरीके से आपने बताया कि जो पेरेंट्स होते हैं वो कहीं न कहीं पढ़ाई को ज़्यादा देते हैं, वो भी नहीं देना चाहिए क्योंकि मॉरल वैल्यूज़ ज़्यादा ज़रूरी हैं। तो मॉरल वैल्यूज़ की जो किताब रहती है उसे बच्चा पूरी पढ़े, जिस तरीके से वो मैथ पर, साइंस पर, बाकी जो विषय रहते हैं उन पर ध्यान देते हैं, उस तरीके से मॉरल वैल्यूज़ पर भी ज़्यादा ध्यान देना चाहिए।
मॉरल वैल्यूज़ है। मॉरल वैल्यूज़ पे भी ध्यान देना चाहिए। मतलब बच्चों को उनकी जो बेसिक शिक्षा है ना, वो कंप्लीट होनी चाहिए, तब वो स्टडी तो होती रहेगी बट वो एक कंप्लीट जो एक अच्छी पर्सनैलिटी जो डेवलप होके आती है, वो जब जब ये सारी एक्स्ट्रा करिकुलर जितनी भी एक्टिविटीज़ होती हैं हमारी, जब आप उनको सबको कंबाइन करते हैं तो एक अच्छे व्यक्तित्व का निर्माण होता है।
जी।
तो यहाँ पे मैं लास्ट टाइम यही बता रही थी कि अपने पेरेंट्स को बच्चों को टाइम स्पेंड करना चाहिए। कई बार आ, हम और एक एक ज़रूर जो हर पेरेंट को ज़रूर माननी चाहिए कि अगर आप अगर कोई बेबी आप पैदा करते हैं तो आप उसको अपने पेरेंट्स के पास नहीं छोड़िए प्लीज़, क्योंकि उन्होंने वो टाइम निकाल चुके हैं, उनकी थिंकिंग और आपकी थिंकिंग में बहुत फ़र्क है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो वो एक जो बच्चा वो पैम्पर्ड और जो दादा दादी ने जो नाना नानी ने जो बच्चे ने बोलना है उन, उनको ये लगेगा कि हमारा बच्चा ये ना शिकायत कर दे, हमने उसके बच्चे का ध्यान नहीं रखा।
जी। बिल्कुल मैम, कहीं न कहीं जनरेशन गैप भी दोनों के बीच में आ जाता है क्योंकि वो दूसरी पीढ़ी है, उनका बच्चों के साथ तालमेल भी नहीं बैठता कई बार इस तरीके के भी
हाँ। उसमें क्या हो जाता है ना, बच्चे फिर एक्सप्लॉइट करने लगते हैं, आपके रिलेशंस को एक्सप्लॉइट करने लगते हैं। जैसे कि मैंने बोला कि बच्चे बहुत इंटेलिजेंट होते हैं, वो हर चीज़ को भांप जाते हैं कि यहाँ पे इनकी क्या कमी है, कैसे मैंने किसी रिलेशन को explore, they they know how to exploit you know.
बिल्कुल। ये
तो वहाँ पे मैंने देखा है कि बच्चों को लगता है कि हमारे माँ बाप क्या हमारे लिए इतना भी नहीं कर सकते। नहीं, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आपको अपने बच्चों को ध्यान देना है, आपने उनको पालना है। आप जॉब कर रहे हो तो थोड़ी देर जॉब से छुट्टी लेके जैसे भी मैनेज करो, आपने जब तक बच्चा आपका दो साल या ढाई साल का नहीं होता, आपने बच्चों को खुद पालना है।
जी।
उनको किसी अपने रिलेटिव के पास मत छोड़िए, आप उनको अपने पेरेंट्स के पास मत, मतलब थोड़ा टाइम आप छोड़ सकते हो दो या तीन घंटे, बट कई बार मैंने देखा कि वो जो अपने बच्चों को दादा दादी या नाना नानी के पास ही छोड़ देते हैं, तो वहाँ पे आप बच्चों के साथ इनजस्टिस करते हो, क्योंकि बच्चे कई बार अपनी पूरी जो उनके दिल में बात है वो भी नहीं बता पाते, और वही उनका प्रेशियस पीरियड होता है जब उन्होंने ग्रो करना है।
जी। बिल्कुल।
वहाँ पे उनके ऊपर रिस्ट्रिक्शन डिफरेंट तरीके की अगर आ जाती हैं तो उनकी ग्रोथ में बहुत ज़्यादा अ, मतलब इसको इस चीज़ को इसी चीज़ से इफ़ेक्ट होता है और उनकी ग्रोथ पे अ, मतलब इसका नेगेटिव इफ़ेक्ट मैं बोलूँगी कि आता है।
बिल्कुल, ग्रोथ पे पर भी नेगेटिव इफ़ेक्ट आता है, साथ ही जो उनका आचरण रहता है, व्यवहार रहता है, वो भी चेंज हो जाता है क्योंकि कहीं न कहीं बेहद ज़रूरी है अगर माता-पिता टाइम स्पेंड नहीं कर रहे बच्चे के साथ, तो कहीं न कहीं उनके लिए ये काफ़ी हानिकारक भी रह सकता है क्योंकि कहीं न कहीं बच्चों को उस प्यार की ज़रूरत होती है जो उन्हें माता-पिता से ही मिल सकता है, दादा-दादी के पास उन्हें नहीं छोड़ना चाहिए।
हाँ। वो भी। दादा-दादी के पास उत मतलब 1-2 घंटे आपने टाइम स्पेंड करना Is okay, but हमेशा के लिए आप सोचो कि अ, 24 घंटे आपके पेरेंट्स ही आपके बच्चों की केयर करेंगे, वो नहीं होना चाहिए।
बिल्कुल।
आपके बच्चे हैं, आपको खुद उनको हैंडल करना आना चाहिए।
जी।
तो ये ज़ बहुत ज़रूरी है और अम, अ, इससे आगे बच्चों को अगर हम हम लोग रिस्पॉन्सिबिलिटी अ, अगर हम लोग उनको बताते हैं कि ये आपके राइट्स हैं, तो साथ में हमें उनको रिस्पॉन्सिबिलिटी भी देनी चाहिए कि आपका ये काम है, आपने अपने लिए ये करना है। तो साथ में उनको ये भी बताना है कि ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आप हमसे ये चाहते हो, तो साथ में आपको हमारे लिए भी ये काम करना चाहिए।
जी।
तो बच्चों को शुरू से ही छोटे-छोटे घर के काम करने की आदत ज़रूर डालनी चाहिए और उनको एक ऑनेस्टी ज़रूर सिखानी चाहिए बच्चों को कि आप जितने ऑनेस्ट रहेंगे, आप उतने ही ऊपर जाएँगे। जितनी ये चीटिंग ये सारी चीज़ें हैं, अगर आपको कहीं लगता भी है कि बच्चा थोड़ा-सा ए वो वो सोसाइटी का या उसके फ्रेंड्स का भी इफ़ेक्ट हो सकता है, तो ये सारी चीज़ें बच्चों को आप शुरू से ही उनके उनके ऊपर एक जज अ, रहना चाहिए आपको कि आप देखो कि बच्चा क्या कर रहा है। See you are the only parents है ना? फ्रेंड्स उनको बहुत सारे मिल जाएँगे ज़िंदगी में, आप उसके पेरेंट हो, आपको पेरेंट होने का फ़र्ज़ पूरा करना चाहिए।
मैम जिस तरीके से कई बार देखा जाता है कि जो पेरेंट्स होते हैं काफ़ी ज़्यादा लाड प्यार से बच्चे को ट्रीट करते हैं, तो उससे कहीं न कहीं बिगड़ भी जाते हैं बच्चे और मॉरल वैल्यूज़ सिखाने के बजाय वो लाड प्यार कहीं न कहीं हावी उन पर हो जाता है।
बिल्कुल, बहुत ज़ अ, बहुत जगह पे ऐसे हो जाता है कि बच्चों को जब लाड-प्यार ज़्यादा करते हैं तो पेरेंट्स उससे उनका जो प्रॉब्लम है ब प्रो नेगेटिविटी उनकी बढ़ जाती है। उनको ये लगता है कि हम लोग जो कर रहे हैं वो ठीक कर रहे हैं और पेरेंट्स की बात भी नहीं सुनते कई बार वो बच्चे। तो उन चीज़ों का बहुत ज़्यादा फिर अ, बड़े होके पेरेंट्स को ही उस उस चीज़ को हैंडल करना पड़ता है, उसको बेयर करना पड़ता है।
ध्यान रख
अच्छा यहाँ पे ना ये मैंने एक फ़ॉर्मूलेशन बनाई थी कि बच्चों की ग्रोथ प्रॉपर आप जब 1 से लेके 10 इयर्स तक अपने बच्चों को बादाम ज़रूर खिलाने हैं।
जी।
तो वो एक फ़ॉर्मूलेशन हमने बनाई है, वो थोड़ी देर अगर स्टैंड स्टिल कर देंगे तो वो लो, लोग उसको नोट कर पाएँगे। उसमें बादाम है, हाँ ये वाली, इसको थोड़ी देर अ, स्टैंड कर दीजिए, है ना, सो that लोग अ, नोट कर पाएँ। इसमें बादाम है और इसमें अखरोट हैं, इसमें पम्पकिन सीड्स हैं, इसमें मिश्री है, सौंफ है और सफ़ेद मिर्च इसमें डाली है और खसखस है। तो इन सब का मिश्रण अगर हम लोग बच्चे को देते रहते हैं दस साल तक, तो बच्चे के ब्रेन का विकास प्रॉपरली होता रहता है, है ना? तो ये सारी चीज़ें काफ़ी हद तक बच्चे की ग्रोथ में प्रॉपरली हेल्प करती रहती हैं। जैसे ही दस साल का बच्चा हो तो हमें उसको दो दो ड्रॉप्स नाक में ज़रूर बादाम रोगन डालना चाहिए। हाँ, इसको थोड़ी देर है ना, ये सब नोटिस कर सकेंगे, नोट कर पाएंगे। तो ये आपने डेली एक चम्मच बच्चों को ज़रूर देना है जब तक वो दस साल का होता है। इससे उसका ब्रेन का विकास अच्छी तरह से होता है। तो ये
बिल्कुल, तो ये जो चीज़ें हैं मानसिक और शारीरिक विकास के लिए बेहद ज़रूरी होती है। मॉरल वैल्यूज़ की आज हम बात कर रहे हैं कि नैतिक शिक्षा जो है वो बेहद ज़रूरी है बच्चों के लिए। अगर आपके बच्चे भी इस तरह की ज़िद करते हैं या कोई भी लाड प्यार ने उन्हें बिगाड़ दिया है, तो उसके लिए मैम कुछ टिप्स दे दीजिए कि जो बच्चे ज़्यादा बिगड़ चुके हैं उन्हें मॉरल वैल्यूज़ फिर से कैसे सिखाई जाए?
अ, <laughs> बड़ा डिफिकल्ट क्वेश्चन है। अब अगर वो छोटे हैं तो फिर हम उनको हैंडल कर सकते हैं, है ना?
बिल्कुल।
अगर वो बहुत ज़्यादा बड़े हो गए हैं तो फिर तो पेरेंट्स को चाहिए कि किसी काउंसलर से ज़रूर उसकी गाइडेंस लें, क्योंकि काउंसलर बच्चे को वो गाइड करेंगे कि आप कैसे बेटा, आप ऐसे अपने रास्ते से अलग जा रहे हो, तो आपको ऐसे नहीं, ऐसे मोल्ड करना चाहिए।
जी। बिल्कुल।
तो वो काउंसलर जो होते हैं वो बच्चे का मूड रीड करके, है ना, अ, वो उसी हिसाब से हम उसको गाइड कर सकते हैं बच्चे को कि आप ऐसे नहीं, आप ऐसे करोगे तो आपको बेनिफिट होगा।
जी।
उसको कैसे हैंडल करना है इमोशनली, क्योंकि बच्चे हमेशा प्यार से ही मानेंगे। अगर हम उन पर जिद करेंगे तो जिद से वो कोई बात नहीं मानेंगे, वो उनको प्यार से ही हैंडल करना पड़ेगा।
जी।
उसको उसके बेनिफिट बताने होंगे, उसको उसके नुकसान बताने होंगे कि हाँ आप ऐसे कर रहे हो तो आपको ये दिक्कत आ रही है, आप ऐसे करोगे तो आपको ये बेनिफिट होगा।
जी।
तो मैं ये बोलूँगी कि कोई भी ऐसा कुछ भी नहीं है जो नहीं ठीक हो सकता है, हर चीज़ ठीक हो सकती है। पेरेंट्स को थोड़ी सी मेहनत करनी और थोड़ी सी पेशेंस रखनी पड़ती है और थोड़ा सा उस पर वर्क करना, आपको टाइम डिवोट करना पड़ेगा। अगर आपको लगता है कि आपका बच्चा आपकी बात नहीं सुन रहा तो शुरू से एक तो मैं इसीलिए ये टॉपिक मैंने लिया है कि आप शुरू से ही बच्चों को हैंडल करना सीखिए। और अगर आपको लगता है कि बच्चा बड़ा हो गया और आपकी बात नहीं सुन रहा है तो थोड़ा सा उसके साथ टाइम स्पेंड कीजिए और किसी काउंसलर से उसकी ज़रूर सलाह लीजिए।
बिल्कुल मैम, कई बार खबरें हमारे पास आती हैं, कई तरह की सोच पर सवाल उठते हैं कि जो पुरुष वर्ग है उनकी सोच पर कहीं ना कहीं सवाल उठते हैं, कई अपराध की खबरें हमारे पास सामने आती है। तो क्या लगता है अगर बचपन से ही माता-पिता की तरफ से ध्यान रखा जाए, उनकी परवरिश, कहीं ना कहीं वो फर्क भी वहां पर पड़ता है?
वो सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ती हैं। यहाँ पे अब आज ही मैं एक वो देख रही थी, अ, अ, किसी इंसान की वो मैं एक लेक्चर देख रही थी, तो वहाँ पे मैंने ये देखा कि बहुत अच्छी सी उसकी सोच मुझे लगी कि ये घर से ही शुरू हो जाती है। देखो मदर्स तो नहीं ही बट पेरेंट्स, फादर मैंने देखा है एक आदमियों का एक तकिया कलाम सा रहता है, है ना?
जी। जी।
मदर और सिस्टर को लेके वो गाली निकालते रहते हैं, है ना?
बिल्कुल।
तो वो उनको लगता है कि ऐसे you know supporting word उसको बोलते हैं या है ना कि हाँ तकिया कलाम जिसको हम बोलते हैं कि हर वर्ड में उसने आना ही आना है, माँ की, बा, बाप बहन की, है ना, कुछ भी मतलब लड़ाई आप लोग कर रहे हो बट आप साथ में मदर और सिस्टर को इन्वॉल्व कर रहे हो तो उनको क्या दोष है ना?
हम्म हम्म। हम्म।
तो आप जब तक मतलब यहाँ पे ये होता है कि आप दो दो बंदे आपस में लड़ रहे हो, वो उसकी माँ की और उसकी बहन की वो गाली निकालते हैं, तो इसमें सिस्टर्स और मदर का क्या कसूर है?
बिल्कुल।
मतलब आप देखो, आप अपने ही लोगों को गाली निकालते हो, आप अपनी ही माँ को गाली निकाल रहे हो, आप अपनी सिस्टर को गाली निकाल देते हो, किसी को साला बोलते हो, साले का मतलब क्या?
बिल्कुल।
ये सारी चीज़ें मतलब एक तरीके से वो जो लड़के हैं, लड़कियों को बताया जाता है कि नहीं ये ठीक नहीं है, लड़के के सामने आप गाली निकालोगे वो सोचेगा ये तो एक ट्रेडिशन है।
बिल्कुल।
अगर ये ये प्रोवर्ब है, हेल्पिंग वर्ब्स हैं, ये हमने इसको ऐड करना ही करना है, किसी की किसी कोई भी बात करते हैं तो हमें उसको ऐड करना है।
जी।
उनको ये नहीं लगता कि ये कोई गाली है क्योंकि वो बचपन से सुनते आ रहे हैं। तो यहाँ पे मैं ये कहूँगी कि ये वहाँ पे पेरेंट्स को चाहिए कि वो अपने मुंह पे थोड़ा से लगाम दे, खास करके फादर्स, वो जो हर गाली मतलब हर बात पे एक जो हेल्पिंग वर्ब यूज करते हैं।
बिल्कुल। गाली-गलौज का जो माहौल है कहीं न कहीं घर से ही शुरू होता है और हेल्पिंग वर्ब की तरह आजकल यूज़ क किया जाने लगा है।
हाँ। बिल्कुल, और बच्चों को क्या पता है ना कि ये गालियाँ, बच्चों को तो ये पता भी नहीं हैगा।
बिल्कुल।
हम लोग बोलते हैं कि हाँ जी बेटा ये हमारा बच्चा ना ये गाली बहुत अच्छी निकालता है, ये फलाने को, है ना, तो हम उसको दस लोगों के सामने बोलने को बोलते हैं कि हाँ बेटा तू कर।
इससे गलत प्रवृत्ति बच्चे की बन जाती है।
प्रवृत्ति वो बच्चे को नहीं पता ना कि ये गाली है और इसका वर्ड का मीनिंग क्या है।
जी।
आप देखो ना इसके मीनिंग अगर आप सोचने पे जाते हो तो इसके डीप मीनिंग कहाँ तक पहुँचते हैं। आप अपनी ही मदर्स अपनी ही सिस्टर्स को गाली देते रहते हो और वैसे अगर कोई किसी की तरफ देख भी देता तो आप बोलते हो कि हम आपको मार देंगे और खुद यही काम करते रहते हो।
बिल्कुल।
तो बच्चे को बच्चे कहाँ से सीखते हैं? बच्चे बड़ों को देख के ही तो सीखते हैं।
बिल्कुल मैम, मॉरल वैल्यूज़ में बेहद ज़रूरी है कि अगर आप बच्चे को हर चीज़ सिखा रहे हो तो कहीं न कहीं गाली-गलौज जो है उससे दूर रहना सिखाया जाए, क्योंकि अब्यूज़िंग लैंग्वेज यूज़ करना किसी भी तरीके से ठीक नहीं।
हाँ। नहीं, बिल्कुल भी नहीं है और अ, बच्चे वहीं से सीखते हैं। आप कोई टीवी चैनल देखते हो और अभी य यहाँ पे वो अब पेरेंट्स अगर देख रहे हैं फैशन टीवी हाँ, फैशन फ़िल्मों की बात कर लीजिए, वहाँ पे वो देखते हैं कि हाँ जी, हम लोग हँस रहे हैं, है ना?
जी। फ़िल्मों की बात कर ली जाए। बिल्कुल।
तो ज़रूरी नहीं है कि अगर ज जैसे हम लोग बोलते हैं कि रेप सिर्फ़ अ, फ़िज़िकली ही किया जाता है, आप किसी को गंदी नज़र से देखते हो, वो भी रेप होता है।
बिल्कुल।
बच्चे देखते हैं हमारे फादर उसको किसी को अ, इतने ध्यान से देख रहा है तो अ, मतलब इसमें इसका मतलब कुछ बुराई नहीं है।
मैम कार्यक्रम में एक कॉलर हमारे साथ जुड़ गए हैं, सुषमा पानीपत से हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गई हैं। सुषमा, बहुत बहुत स्वागत है आपका Khabrain Abhi Tak पर, अपनी बात रखिए।
मैडम मेरी बेटी चंडीगढ़ में सर्विस करती है और उसका ना एक छोटा सा बेटा है।
हाँ जी। हाँ जी।
तो उसको रखने के लिए कभी वो, वो इधर रखती है कभी उधर कभी किसी के पास कभी किसी के पास।
हाँ जी।
और वो बैंक में जॉब करती है तो क्या उसको अपने बेटे को पालने के लिए जॉब छोड़ देनी चाहिए?
देखिए मैम मेरे हिसाब अ, उसका बच्चा कितनी देर का है?
बच्चा तो उसका अभी वन ईयर का है।
1 ईयर का है ना मैम। देखिए मैं तो ये बोलती हूँ कि 1 साल तक तो माँ को बच्चे को टाइम देना चाहिए, क्योंकि हर चीज़ दोबारा मिल जाएगी मैम, ये बच्चे का ये टाइम वापस नहीं आता।
तो उसको जॉब छोड़ देनी चाहिए आपके हिसाब से?
मेरे हिसाब से जॉब छोड़नी नहीं चाहिए, बट उसको ये मैनेज करना चाहिए कि एटलीस्ट जैसे उसका बच्चा है अभी 1 साल का आप बता रहे हो है।
हाँ जी रुल रहा है जैसे कभी इधर कभी उधर।
तो आप ये देखिए, आप ही वर्ड यूज़ कर रहे हैं कि रुल रहा है, राइट?
जी।
हाँ जी।
आपने ये वर्ड यूज़ कर रहा है, रुल रहा है। अब मैडम को जॉब तो देखो आज अगर वो छुट्टी लेते हैं, वैसे तो जॉब में छुट्टी भी गवर्नमेंट देती है काफ़ी देर तक, जो छः महीने तो
प्राइवेट।
हाँ जी हम उसको कह रहे हैं कि छोड़ दे मतलब वो अब सोच रही है कि छोड़ूं क्या करूँ मतलब ऐसे सोच रही है अब।
मिनिमम देती है। मैम देखो आज की डेट में इतने विकल्प हैं जॉब्स के कि वो छः घंटे जॉब कर कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं आठ या दस घंटे ही जॉब करनी है आपने, आप सिक्स आवर्स भी जॉब कर सकते हो। बट मेरे हिसाब से बच्चे से प्रेशियस कोई चीज़ नहीं है। आप बड़े होके आप रिग्रेट करो कि मैंने उस टाइम पे बच्चे को टाइम नहीं दिया और मतलब मेरे मेरे मैं ऐसे करती तो मेरा बच्चा ऐसे healthy होता, तो दुखी तो वो भी होते होंगे जब शाम को घर आते हैं और बच्चा परेशान होता है, तो दुखी तो वो भी होते होंगे।
हाँ जी हाँ जी। हाँ जी हाँ जी। बिल्कुल बिल्कुल जैसे आप सारा हाँ जी जैसे आप सारा बता रहे हो प्रोग्राम में बिल्कुल ही मतलब वो ऐसे चाहती है कि मैं भी अपने बच्चों को अपने पास रखूँ।
तो वो तो देखो मैम बहुत ज़रूरी है। आप ऐसे कर सकते हैं ना, हम लोग जैसे 3-4 घंटे हम लोग क्रैश में छोड़ने के लिए, अब उतना है कि बच्चे का आपने खाना खिला दिया, बच्चे ने खेलना है, वो 3 घंटे कहीं भी खेल सकता है।
हाँ जी।
ठीक है ना? उसके बाद तीन तीन चार घंटे ऐसे ही बीत जाते हैं बच्चे के बीच में, बच्चा 2 घंटे सो जाता है, तो वह ऐसे छोड़ सकते हैं। मैं हमेशा ही बोलती हूँ कि बच्चे को किसी क्रैश या ऐसी जगह पे आप छोड़ सकते हो जहाँ उसके 3-4 घंटे स्पेंड हो जाएं, या कोई आप मेड अरेंज कर सकते हो, बट ऐसे नहीं कि आप अपने नाना नानी के या दादा दादी के पास चौ-, 24 घंटे के लिए या रखने के लिए भेज, भेज दो।
हाँ जी मेड का भी ये है ना कि मेड भी अच्छी तरह से नहीं रखती है इसलिए।
<laughs> मैं फिर भी
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया Khabrain Abhi Tak के साथ जुड़ने के लिए। तो आज हमने कार्यक्रम में चर्चा की मॉरल वैल्यूज के बारे में। मैम हमारे साथ मौजूद थे, चर्चा का विषय हमने काफी आगे तक बढ़ाया और मैम बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी देने के लिए हमारे दर्शकों को।
thank you.
फिलहाल आज की पेशकश में बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।